नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल यादव और आप सभी का स्वागत है invest right की एक नई वीडियो में। आशा करता हूं आप सभी लोग कुशल मंगल होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे वो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पर करेंगे। देखिए, ये चीज़ आजकल बड़ी वायरल भी हो रही है, लोग पूछ भी रहे हैं इसके बारे में, क्या सर वाकई ऐसा कोई रूल है जिसमें हम करोड़पति बन सकते हैं, किस तरह से बन सकते हैं, क्या कुछ हो सकता है, सब कुछ आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। और कौन सा वो ऐसा एक थंब रूल है जिसके बारे में लोग ज़्यादा डिस्कस आज आजकल कर रहे हैं। देखिए, सबसे पहले उस पर ही बात हम लोग कर लेते हैं। थंब रूल जो आजकल हमें देखने को मिल रहा है पंद्रह गुणा पंद्रह गुणा पंद्रह, ये हमें देखने को मिल रहा है। इसके बारे में लोग आजकल ज़्यादा बातें कर रहे हैं। अब पंद्रह गुणा पंद्रह गुणा पंद्रह है क्या आखिर? देखिए, पंद्रह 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 का मतलब है अगर आप पंद्रह हज़ार रुपये का निवेश करते हैं एसआईपी में और आपको पंद्रह परसेंट के रिटर्न्स मिल जाते हैं और आपकी एसआईपी पंद्रह साल कंटिन्यू रहती है, तो आप करोड़पति बन सकते हैं या फिर नहीं। ये सवाल यहाँ बनता है क्योंकि लोग इसके बारे में ज़्यादा पूछ रहे हैं, क्या सर वाकई ऐसे करोड़पति बना जा सकता है या फिर ऐसे ही ये कोई अफवाह फैलाई जा रही है। टॉपिक पर डिस्कस करेंगे, डिटेल में डिस्कस करेंगे। अगर पंद्रह हज़ार की एसआईपी करते हैं तो कौन से फंड्स हम अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हैं, कैसे उसको बैलेंस कर सकते हैं, सब कुछ डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले एसआईपी कैलकुलेटर पर चलते हैं और देखते हैं क्या वाकई पंद्रह हज़ार रुपये की एसआईपी पंद्रह साल में हमें करोड़पति बना सकती है या फिर नहीं। तो बहुत ही ध्यान से समझिएगा, टॉपिक आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और अगर आपको लगता है कि ये वीडियो किसी के काम आ सकती है, उसके साथ शेयर भी इसको ज़रूर आप कीजिएगा। चलिए, सबसे पहले एसआईपी कैलकुलेटर पर ही हम लोग चलते हैं। यहाँ हम लोग अमाउंट एंटर कर देते हैं फिफ्टीन थाउजेंड और ड्यूरेशन पंद्रह साल रखते हैं, एस्टिमेटेड रिटर्न्स हम लोग रखते हैं पंद्रह परसेंट के। तो देखिए रिजल्ट आपके सामने है, टोटल निवेश हो जाएगा सत्ताईस लाख रुपए का। उस पर जो हमें एस्टिमेटेड रिटर्न्स बनेंगे वो बनेंगे चौहत्तर लाख बावन हज़ार रुपए के। जो फाइनल वैल्यू है हमारी वो एक करोड़ एक लाख हमें देखने को मिल सकती है। यानी कि वाकई पंद्रह हज़ार की एसआईपी पंद्रह साल में और अगर पंद्रह परसेंट के रिटर्न्स दे दे तो करोड़पति बना जा सकता है। अगर ये formula बिल्कुल सही है तो हम पंद्रह हज़ार रुपये की जो एसआईपी हमें करनी है वो किस तरह से कर सकते हैं, अपने पोर्टफोलियो में हम कौन-कौन से फंड्स रख सकते हैं ताकि हमें लॉन्ग टाइम में कम से कम पंद्रह परसेंट के रिटर्न्स मिल जाए। अब हम लोग उस पर बात करते हैं। चलिए देखिए, हमें अपना पोर्टफोलियो बैलेंस ज़रूर बनाकर रखना चाहिए। कुछ लोग कहते हैं कि सर स्मॉल कैप में ज़्यादा रिटर्न्स है तो क्यों ना, मैं तो एक एग्रेसिव इन्वेस्टर हूं, मैं सारा पैसा स्मॉल कैप में क्यों ना निवेश कर दूं। देखिए, आपके लिए बहुत ज़्यादा रिस्की हो सकता है। ठीक है, अभी स्मॉल कैप आपको अच्छे रिटर्न्स दे रहे हैं, लेकिन कल बाज़ार में क्या होगा, अगले साल क्या होगा, किसी को नहीं पता। बाज़ार आपको कभी भी सरप्राइज दे सकता है, इसलिए हमें हर एक कंडीशन के लिए हमेशा तैयार रहना चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि स्मॉल कैप में किया गया आपका ज़्यादा निवेश आपके लार्ज कैप के रिटर्न्स को भी कम कर दे, क्योंकि अगर स्मॉल कैप में ज़्यादा लॉस होगा और आपका जो लार्ज कैप का निवेश होगा वो उस लॉस को पूरा करने की कोशिश करेगा, तो वो भी कहीं ना कहीं आपको नुकसान में दिखाई देगा। आपका पूरा पोर्टफोलियो ओवरऑल आपका लॉस में जा सकता है। ऐसी कंडीशन ना बने, बैलेंस पोर्टफोलियो को ज़रूर रखिए। आप भले ही कम समय के लिए निवेश कर रहे हैं, आप ज़्यादा समय के लिए निवेश कर रहे हैं, बैलेंस बनाना ज़रूरी है। किस तरह से बैलेंस बना सकते हैं उस पर बात करते हैं। देखिए, अब हम बात करते हैं अपने इसी टॉपिक पर। एसआईपी हमें करनी है, पंद्रह हज़ार रुपये महीना का हमें यहाँ निवेश करना है। ठीक है, पंद्रह हज़ार रुपये महीना का निवेश करेंगे तो पोर्टफोलियो हम किस तरह से बनाएंगे। देखिए, हम क्या कर सकते हैं, यहाँ स्मॉल कैप को रखेंगे। स्मॉल कैप इसको तो रखना ज़रूरी है, इसको छोड़कर भी काम नहीं चलता है और ज़्यादा पैसा भी स्मॉल कैप में निवेश करके काम नहीं चलता है। इसी को तो बैलेंस बनाना कहते हैं। छोड़ना भी नहीं है, बिल्कुल रखना भी ज़रूरी है, लेकिन ज़्यादा भी नहीं रखना है। स्मॉल कैप को ज़रूर रखेंगे। कितना रखेंगे? लगभग आप फाइव थाउजेंड रुपीज़ यहाँ पर मंथ स्मॉल कैप को invest कर सकते हैं, स्मॉल कैप में। ठीक है, स्मॉल कैप के अलावा आप यहाँ फ्लेक्सी कैप को ज़रूर रख सकते हैं, फ्लेक्सी कैप। इसके बाद आपको और भी फंड्स यहाँ रखने हैं। स्मॉल कैप आपने ले लिया, फ्लेक्सी कैप आपने ले लिया, अब क्योंकि ड्यूरेशन हमारी पंद्रह साल की है तो हम यहाँ मिड कैप को भी ज़रूर ऐड करेंगे। मिड कैप। अब मिड कैप के अलावा हम यहाँ एक फंड और ऐड करना चाहेंगे। देखिए, उसमें मैं आपको तीन चार ऑप्शंस दे सकता हूँ। आप इसमें contra fund को भी रख सकते हैं, contra fund, या फिर आप कोई थीमेटिक फंड भी यहाँ ऐड कर सकते हैं। थीमेटिक, आप कोई सेक्टोरल फंड, थीमेटिक फंड, कुछ भी आप रख सकते हैं, क्योंकि ड्यूरेशन अच्छी है तो यहाँ कोई दिक्कत नहीं है। इस तरह से आप पोर्टफोलियो बना सकते हैं। कितना कितना निवेश करना है उस पर बात करते हैं। स्मॉल कैप में पाँच हज़ार, फ्लेक्सी कैप में रख सकते हैं आप चार हज़ार, मिड कैप में आप रख सकते हैं तीन हज़ार, और जो आप ये contra fund रखेंगे या कोई आप थीमेटिक ऐड करेंगे इसमें आप रख सकते हैं कितने, लगभग तीन हज़ार। इस तरह से आप एक बैलेंस पोर्टफोलियो अपने लिए बना सकते हैं। इसमें थोड़ा बहुत चेंज किया भी जा सकता है। अब चेंज क्या किया जा सकता है उस पर बात करते हैं। चेंज यहाँ इस तरह से किया जा सकता है, अगर आपको लगता है कि थोड़ा सा रिस्क आप और घटाना चाहते हैं, क्योंकि थीमेटिक को रखकर थोड़ा सा पोर्टफोलियो देखिए रिस्की तो होता है। आप यहाँ क्या कर सकते हैं, तीन हज़ार की जगह ऑप्शन में आप दो हज़ार रख सकते हैं। बाकी का जो एक हज़ार है वो आप फ्लेक्सी कैप में चार हज़ार की जगह पाँच हज़ार भी कर सकते हैं। इस तरह से भी आप कर सकते हैं।
देखिए, फ्लेक्सी कैप का अमाउंट मैं इसलिए बढ़ा रहा हूँ क्योंकि फ्लेक्सी कैप में ज़्यादातर फ्लेक्सी कैप में आपको देखने को मिलेगा कि हमारा जो पैसा है वो लार्ज कैप में ज़्यादा निवेश किया जाता है। लार्ज कैप को अपने पोर्टफोलियो में रखना बहुत ज़रूरी है, तभी हमारा पोर्टफोलियो बैलेंस होता है। अगर हम ज़्यादा पैसा मिड कैप में है, स्मॉल कैप में ही invest करेंगे, ठीक है, रिटर्न्स बनने की उम्मीदें ज़्यादा हैं, लेकिन रिस्क भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। अब देखिए, ऑप्शंस हमारे पास बहुत सारे हैं, जैसे कि हम स्मॉल कैप में हमें एसआईपी करनी है। स्मॉल कैप में आप एसबीआई स्मॉल कैप को रख सकते हैं, निपॉन को रख सकते हैं, क्वांट को रख सकते हैं, आप इस तरह से स्मॉल कैप को कंसीडर कर सकते हैं। फ्लेक्सी कैप में कोशिश कीजिएगा, ये मतलब रिकमेंडेशन तो नहीं है, कोशिश कीजिएगा पराग पारिख को देखिएगा। कारण क्या है पराग पारिख को रखने का? स्टेबल रिटर्न्स हमें पराग पारिख से लॉन्ग टर्म में देखने को मिले हैं और ज़्यादा निवेश ये अपना लार्ज कैप में ही रखते हैं। इसके अलावा मिड कैप भी है, मिड कैप के भी ऑप्शन है, ऑप्शंस मैं आपको सभी दिखाऊंगा, उनके रिटर्न्स भी दिखाऊंगा और बाकी आप कॉन्ट्रा या थीमेटिक भी यहाँ रख सकते हैं। इस तरह से टोटल जो आपका निवेश है पाँच हज़ार और चार हज़ार, नौ हज़ार और तीन हज़ार, बारह हज़ार और तीन हज़ार, पंद्रह हज़ार, इस तरह से आप एक अच्छा पोर्टफोलियो अपने लिए ज़रूर बना पाएंगे। अब कुछ फंड्स पर हम लोग डिस्कस करते हैं। देखिए, फंड्स पर तो डिस्कस करेंगे ही, लेकिन ये पंद्रह हज़ार रुपये की एसआईपी आपको पंद्रह साल कंटिन्यू करनी है। इसको तभी आप स्टार्ट कीजिएगा जब इसको डिसिप्लिन में आप इन्वेस्टमेंट अपना कर सकें। कहीं ऐसा ना हो कि जल्दबाजी में आपने, ठीक है आपको लगा मुझे हाँ करोड़पति बनना है, मैं भी एसआईपी स्टार्ट करता हूँ पंद्रह हज़ार की, और आप एक या दो साल चलाकर उसको छोड़ दें। ऐसा नहीं करना है। अगर आपकी क्षमता पंद्रह हज़ार की नहीं है, आप दस हज़ार की कीजिए, दस की नहीं है आप आठ हज़ार की कीजिए, लेकिन अमाउंट ऐसा डिसाइड कीजिए जिसको आप लॉन्ग टाइम तक कंटिन्यू कर पाएँ, क्योंकि यहाँ एसआईपी में डिसिप्लिन में निवेश करना बहुत ज़रूरी होता है ताकि कंपाउंडिंग आपकी बने, वो टूटे ना। क्योंकि रिटर्न्स अच्छे बनाने के लिए आपको डिसिप्लिन में निवेश करना पड़ेगा, तभी आपको अच्छे रिटर्न्स मिलेंगे। एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, मार्केट में अप एंड डाउन इन पंद्रह साल में बहुत ज़्यादा आएंगे, घबराना नहीं है, बस निवेश करना है। डिसिप्लिन में निवेश इसी को कहते हैं कि मार्केट कंडीशन कुछ भी आ रही है, आपको एसआईपी को कंटिन्यू रखना है। क्योंकि ऐसा हमने पास्ट में देखा है कि कई बार मार्केट हम में हमें गिरावट काफ़ी देखने को मिली है, लोगों ने जो एसआईपी में इन्वेस्टमेंट किया था वो निकाल लिया पैसा, उसके बाद जब मार्केट में तेज़ी आई तो वाकई उन लोगों को बड़ा दुख हुआ कि हमें पैसा नहीं विड्रॉल करना था, हमें बने रहना था, क्योंकि जो लोग बने रहे उनको फिर रिटर्न्स बहुत शानदार मार्केट ने बना कर दिए। इसलिए बहुत जल्दी भागना नहीं है, बने रहना है। अब देखिए स्मॉल कैप है, स्मॉल कैप के कुछ ऑप्शंस पर बात करते हैं, जैसे कि क्वांट स्मॉल कैप है, एसबीआई स्मॉल कैप है, nippon india small cap है। ये कुछ स्मॉल कैप के ऑप्शंस हैं जिनके रिटर्न्स पाँच साल में, पिछले पाँच साल में बहुत शानदार रहे हैं। देखिए क्वांट पर बात करूं तो इसने 50.54% के रिटर्न्स पिछले पाँच सालों में बनाकर दिए हैं।
एसबीआई ने हमें 30.95 दिए हैं और निपॉन इंडिया ने 38.88 परसेंट के रिटर्न्स बनाकर दिए हैं। स्मॉल कैप ज़्यादा वोलेटाइल कैटेगरी है, इसलिए बहुत बड़ा पैसा निवेश स्मॉल कैप में नहीं किया है। पंद्रह हज़ार में से केवल पाँच हज़ार रुपये हमें स्मॉल कैप के लिए निकालने हैं। वोलेटाइल होने का कारण यह है कि ये अपना ज़्यादा निवेश छोटी कंपनियों में करते हैं। छोटी कंपनियों का मतलब है जो पाँच हज़ार करोड़ से छोटे साइज़ की कंपनियां हैं। रैंकिंग वाइज भी अगर आप देखें तो 250 रैंक के बाद की जो कंपनियां हैं उन्हीं में हमारा ज़्यादा पैसा स्मॉल कैप में अगर हम निवेश करते हैं तो हमारा निवेश किया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगली कैटेगरी फ्लेक्सी कैप है। फ्लेक्सी कैप के ऑप्शंस देख सकते हैं आप। पराग पारिख फ्लेक्सी कैप है, जेएम फ्लेक्सी कैप है और एचडीएफसी फ्लेक्सी कैप हमें देखने को मिलते हैं। इन्होंने रिटर्न्स शानदार डिलीवर किए हैं। पराग पारिख के लगभग साढ़े सत्ताईस परसेंट के रिटर्न्स हैं। जेएम फ्लेक्सी कैप के भी लगभग साढ़े सत्ताईस परसेंट के ही रिटर्न्स हैं। लगभग दोनों के सेम रिटर्न्स हमें देखने को मिले हैं। डिफरेंस आपको ये मिलेगा कि जेएम का जो निवेश है स्मॉल कैप की तरफ थोड़ा सा ज़्यादा है, पराग पारिख का निवेश लार्ज कैप की तरफ थोड़ा सा ज़्यादा है। तो ये आप अपने हिसाब से भी फंड चूज कर सकते हैं, जो भी आपको ठीक लगे, जो भी आपको सूट करे, आप अपने रिस्क टॉलरेंस को देखते हुए यहाँ से फंड सेलेक्ट कर सकते हैं। बाकी आप एचडीएफसी के रिटर्न्स भी देख सकते हैं, 26.04% के लास्ट के फाइव इयर्स में रहे हैं। ये फ्लेक्सी कैप कैटेगरी है। यहाँ फंड मैनेजर को फ्लेक्सिबिलिटी है कि वो large cap, mid cap, small cap में जो एलोकेशन है वो अपने हिसाब से रख सकते हैं। ये मार्केट कंडीशन पर को देखते हुए फंड मैनेजर यहाँ डिसीजन लेते हैं। आगे बढ़ते हैं। अगली कैटेगरी मिड कैप है। मिड कैप बहुत शानदार कैटेगरी है क्योंकि ये लार्ज कैप के मुकाबले ज़्यादा रिटर्न्स बना कर देती है और स्मॉल कैप के मुकाबले ये कम रिस्क की होती है। और यहाँ मिड कैप में कुछ ऐसे फंड्स, कुछ ऐसे स्टॉक्स हमें देखने को मिलते हैं जिनमें लॉन्ग टाइम में ऐसी पोटेंशियल होती है जो मार्केट लीडर्स भी बनते हैं, जो लार्ज कैप में भी एंटर होते हैं। ये हमें मिड कैप में ऐसे स्टॉक्स देखने को मिलते हैं। तो रिटर्न्स मिड कैप से लॉन्ग टाइम में हमें पास्ट में शानदार देखने को मिले हैं। ऑप्शंस पर बात करते हैं। H D F C mid cap opportunity fund बहुत शानदार फंड है। Motilal Oswal mid cap fund ये भी ज़बरदस्त है और Nippon India mid cap fund बहुत बढ़िया फंड है। तीनों ही मिड कैप कैटेगरी में शानदार फंड्स हैं। देखिए आप एच डी एफ सी के देखिए 31.89% के रिटर्न्स है पिछले पाँच सालों में। मोतीलाल ओसवाल के 35.42% के रिटर्न्स है और निपॉन इंडिया के 33.01% के रिटर्न्स हैं। तीनों ही फंड्स ने बहुत शानदार रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को डिलीवर किए हैं। तो हमने यहाँ स्मॉल कैप को देखा, फ्लेक्सी कैप को देखा, मिड कैप को देखा, तो हमने देखा कि रिटर्न्स हमें बहुत शानदार डिलीवर हुए हैं। हमने एक कैटेगरी की और बात की थी और वो कैटेगरी थी आप contra fund ले सकते हैं या फिर कोई थीमेटिक भी ऐड कर सकते हैं। देखिए थीमेटिक फंड्स की अगर बात करूं, ये पर्टिकुलर एक थीम में आपके पैसे को निवेश करेगा। जैसे कि आप मैन्युफैक्चरिंग थीम देखते हैं, आप एनर्जी का सेक्टर देखते हैं, आप और भी कोई ऑटोमोबाइल का सेक्टर देखते हैं। अगर आप इस तरह के पैसा लगाते हैं इस तरह के फंड्स में तो ये पर्टिकुलर एक थीम में आपके पैसे को निवेश करेगा। अब हम अगले पंद्रह साल की बात कर रहे हैं तो आप एनर्जी के सेक्टर को भी देख सकते हैं। अगले पंद्रह साल में काफ़ी ग्रोइंग है, एनर्जी का सेक्टर गवर्नमेंट का भी काफ़ी फोकस है। आप मैन्युफैक्चरिंग का सेक्टर देख सकते हैं, क्योंकि देखिए मैन्युफैक्चरिंग तो ऐसा फंड है, ये हर एक सेक्टर को लगभग कवर करता है। कॉन्ट्रा फंड को भी आप देख सकते हैं, एसबीआई का कॉन्ट्रा फंड है, बहुत शानदार रिटर्न्स हैं। ये एक अलग ही स्ट्रेटजी फॉलो करता है, ये उन स्टॉक्स में आपके पैसे को निवेश करेगा जो अभी अंडर वैल्यूड है, लेकिन पोटेंशियल है कि हाँ फ्यूचर में अच्छे रिटर्न्स दे सकता है। तो sbi contra fund के अगर रिटर्न्स देखें तो पास्ट में इसने भी काफ़ी शानदार डिलीवर किए हैं। तो आप इस तरह से पंद्रह हज़ार रुपये में एक बैलेंस पोर्टफोलियो अपने लिए बनाकर अच्छे रिटर्न्स आप बना सकते हैं। और देखिए हमने औसत यहाँ पंद्रह परसेंट का रखा है, जबकि हमने देखा है कि रिटर्न्स हमें काफ़ी शानदार मिल रहे हैं। अब लेकिन फ्यूचर में मार्केट कंडीशन क्या रहती है ये तो फ्यूचर में ही पता चलेगा। तब भी हमने जो कैलकुलेशन करी है केवल पंद्रह परसेंट को रखकर करी है। अगर पंद्रह परसेंट भी मिल जाते हैं तो भी पंद्रह हज़ार की एसआईपी वाकई हमें करोड़पति बना सकती है। तो दोस्तों यही आज की वीडियो का टॉपिक था कि जो पंद्रह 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 का रूल है किस तरह से काम करता है, क्या वाकई ये हमें करोड़पति बना सकता है या फिर नहीं। उम्मीद करता हूं कि टॉपिक आपको पूरी तरह से क्लियर हुआ होगा। फिर भी कोई कंफ्यूजन हो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, रिप्लाई मैं आपको ज़रूर करूंगा। बाकी रिकमेंडेशन नहीं है, केवल एजुकेशनल पर्पस वीडियो आप लोगों के लिए बनाई गई है। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा, पसंद आई हो तो लाइक शेयर भी कीजिएगा और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं इसको भी सब्सक्राइब आप ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।